आज मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ एक ऐसी रेसिपी जिसको आप सुबह के breakfast में या फिर शाम के स्नैक्स में दोनों ही टाइम में बना करके खा सकते हैं। बनाना बहुत आसान है और ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी है, मतलब आप इसको फटाफट से बना सकते हैं। और यकीन मानिए कि इस रेसिपी को आपने पहले कभी नहीं खाया होगा, मैं गारंटी लेती हूँ, और ना ही आपने कहीं देखा होगा। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है quinoa एक बोल में और दूसरे बोल में moong dal. इन दोनों को हमें भिगो देना है और तीन से चार घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट यानी कि रात भर सोक कर सकते हैं आप। उसके बाद हमें इसको धो लेना है अच्छे से। धोने के बाद एक ग्राइंडर जार ले लेंगे और उसमें हम दोनों को ट्रांसफ़र कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, हम दोनों को एक साथ पीस सकते हैं, अलग-अलग पीसने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस थोड़ा सा पानी लेंगे, ज़्यादा पानी नहीं लेंगे और इसे हमें बिल्कुल फाइन पेस्ट में पीस लेना है। आप चाहें तो यहाँ पे अदरक लहसुन को इसके साथ ही पीस सकते हैं, हरी मिर्च भी डाल करके पीस सकते हैं। और ये देखिए, ये बिल्कुल फाइन पेस्ट है, मतलब बिल्कुल एकदम बारीक हो गया। अब हम इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। और अब हम यहाँ पर डाल देंगे बंद गोभी, जिसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था मैंने, धो लिया था इसको अच्छे से। अब डाल देंगे यहाँ पे हरी मिर्च स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा डाल देंगे यहाँ पे धनिया पत्ती। अब डाला है मैंने यहाँ पे मंगरेला और अजवाइन ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। नमक डाल दीजिए स्वाद के अनुसार और यहाँ पे डाल दीजिए हल्दी। आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें डाला है मैंने बेसन दो टेबल स्पून के करीब। इन सबको बहुत अच्छे से मिला दीजिए। जिस तरह से पकौड़े का घोल होता है ठीक उसी तरह से हमें मिलाना है। पानी का इस्तेमाल मैंने नहीं किया है। अगर आपको लगता है कि थोड़ा पानी रिक्वायर्ड है तो थोड़ा सा पानी, मतलब पानी का छींटा ले सकते हैं। और आप बैटर देख सकते हैं, इस तरीके का बैटर होना चाहिए। तो ये देखिए बैटर जो है हमारा बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम एक पैन में तेल को गर्म करेंगे। तो इस रेसिपी को आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं या फिर सैलो फ्राई भी कर सकते हैं। मैं इसे सैलो फ्राई कर रही हूँ और यकीन मानिए इसको बनाने में बिल्कुल कम तेल यूज़ होती है। आप देख सकते हैं मैंने कितना तेल लिया है और वैसा का वैसा ही तेल रह गया है। इसको गोल्डन क्रिस्पी होने तक सेक लीजिए। यकीन मानिए आप घर में अगर कोई गेस्ट आते हैं आपके तो उन्हें ज़रूर सर्व कीजिए या फिर घर वालों को सर्व कीजिए। वो पकड़ नहीं पाएंगे कि ये quinoa की पकौड़े हैं या फिर moong dal के पकौड़े। इतना टेस्टी लगता है, इतना क्रिस्पी बनता है। तो एक बार ज़रूर बनाइए इसको और प्लीज़ बना करके कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए कि क्या आपने कभी ऐसा पकौड़ा खाया है या देखा है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.